दोस्तों कुछ इस टाइब के AI फोटो एडिटिंग कर सकते हैं आप एक किलिक में आप देख सकते हैं एक महिंदरा थार है और उसके आगे एक लड़का है और उसके टी-सट में आप देख सकते हैं नाम लिखा हुआ है आप इसे टी-सट बोलिए या फिर हूडी बोलिए तो बहुत ही ज़्यादा professional लगेगा दोस्तों आप अपने profile के लिए या social media में अगर आप कुछ इस type के अपना images create करके अगर share करते हैं तो हो सकता है कि आपका जो post होगा वो viral हो चले फिर में जानते हैं एक click में कैसे t-shirt name या फिर आप महिंदरा थार AI photo editing कैसे कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी helpful लगता है तो इस वीडियो को like करके अपने दोस्तों के साथ share कर दीजेगा और चैनल पर पहली बार आया तो subscribe करके all पर notification set कर लिजेगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो की notification आप तक सही समय पर मिल सके चले friends जान लेते हैं कि कैसे आ आप AI photo editing कर सकते हैं एक click में दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा कि आपको जाना होगा हमारा टेलिग्राम चैनल में टेलिग्राम चैनल का link वीडियो के description में दे दिया हूँ तो आप टेलिग्राम चैनल को join कर लीजेगा और यहाँ पर दोस्तों आपको images और prompt मिल ज रखिएगा और उपर में जो copy का icon है इस पर click करके आप इसे copy कर लीजेगा उसके बाद Google Play Store से आपको Bing application को download कर लेना होगा बिंग का जो application है आप देख सकते हैं इसमें आप अपना account बना लीजेगा उसके बाद दोस्तों आप इसमें अपना image बहुत ही आसानी से prompt की मदद से एक click में बना पाएंगे इसमें account कैसे बनाना है अगर आप यह नहीं जानते हैं तो already इस पर मैंने वीडियो पोस्ट किया हुआ है वीडियो के description में जाके आप Bing AI creator account कैसे बनाया जाता है वो वीडियो आप देख लीजेगा अब आप simply यहाँ पर apps के option पर click कर दीजेगा और यहाँ दिख सकते हैं image creator लिखा हुआ है इस पर click कर दीजेगा image creator के option पर जब आप click करते हैं तो आपकी सामने यहाँ पर prompt paste करने का option आएगा तो prompt को यहाँ पर paste कर दीजेगा और आप जो भी editing करना चाहते हैं इसमें आप edit कर दीजेगा जैसे यहाँ 18 year लिखा हुआ है तो आप 19, 22 कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पर सुभास लिखा हुआ है तो आप अपना नाम edit कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर create के option पर क्लिक कर दीजेगा जब आप create का option पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस परकाफ से images बन करके आ जाएगा और इस images को आप एक क्लिक में download कर सकते हैं आपका जो post होगा वो viral हो जाए अलग-अलग prompt के लिए दोस्तों Google Chrome में जाए एक ओंलाइन सपोर्ट.com लिख के सर्च कीजेगा फरस्ट में ही website का link आएगा और यहाँ पर आपको latest prompt मिलता रहता है तो आप simply किसी भी post में जा करके latest prompt को copy करके भी आप create कर सकते हैं वीडियो पसन आया है तो like कर दीजे और साथ ही Instagram पर मुझे follow नहीं किया है तो follow कर लेजे हम मिलेंगे दोस्तों आगली वीडियो में thanks for watching this video